Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे करंट अफेयर 2021 के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वो भी फुल एक्सप्लेनेशन के साथ। फ्रेंड्स, वीडियो को जरा स्किप ना करें क्योंकि ये वाली वीडियो जो है अपकमिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे कैंडिडेट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर वन है, प्रतिवर्ष विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है सोलह अक्टूबर को। सी वाला इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत को कौन से कार्यकाल के लिए संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के सदस्य के रूप में फिर से चुना गया है? तो भारत को छठवें कार्यकाल के लिए संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के सदस्य के रूप में फिर से चुना गया है। इसमें सी वाला ये राइट आंसर है। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार के बारे में थोड़ा डिटेल से स्टडी करते हैं। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद UNHRC, United Nation Human Right Council, तो इसकी स्थापना हुई थी 15 मार्च 2006 को संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा और इसका फ्रेंड्स मुख्यालय है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। और वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के सदस्य हैं नज़म शमीम खान और इसके सदस्य देश हैं सैंतालीस, सैंतालीस इसके सदस्य देश हैं। इसका उद्देश्य है संयुक्त राष्ट्र के सदस्य राज्यों में मानवाधिकारों के उल्लंघन के आरोपों की जांच करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने किस स्मॉल फाइनेंस बैंक को लाइसेंस जारी किया है? S F B small finance bank, तो वो स्मॉल फाइनेंस बैंक है यूनिटी, ए वाला इसमें राइट आंसर है। तो चलिए थोड़ा सा बैंकिंग के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। भारतीय बैंकिंग क्षेत्र, भारत का पहला बैंक बैंक ऑफ हिंदुस्तान था। इसकी स्थापना यूरोपियन पद्धति पर अलेक्जेंडर एंड कंपनी द्वारा सतारह सौ सत्तर ईस्वी में की गई थी। आगे देखिए, सीमित देनदारी पर आधारित भारत द्वारा संचालित पहला बैंक अवध कमर्शियल बैंक था। और जो सीमित देनदारी वाला पहला संचालित बैंक था, भारत द्वारा संचालित बैंक, वो था अवध कमर्शियल बैंक। इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ इक्यासी में। और फ्रेंड्स, पूर्ण रूप से पहला जो भारतीय बैंक था वो था Punjab national bank, PNB bank, और इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में। आगे देखिए, reserve bank of India RBI, RBI की स्थापना हुई थी एक अप्रैल 1935 को और ये हुई थी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अधिनियम 1934 के तहत। और इसका मुख्यालय जो है वो मुंबई में है। और राष्ट्रीयकरण एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हिल्टन यंग आयोग की अनुशंसा पर इसका राष्ट्रीयकरण हुआ था। फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, children peace image of the year global peace photo award 2021 जीतने वाली पहली भारतीय कौन बनी? तो वो बनी है आद्या अरविंद शंकर। सी वाला इसमें राइट आंसर है। अब आद्या अरविंद शंकर के बारे में थोड़ा डिटेल में डिस्कस करते हैं। आद्या अरविंद शंकर सात साल की हैं और ये बेंगलुरु की रहने वाली हैं। जिस फोटो के लिए आद्या ने यह पुरस्कार जीता उसकी थीम थी लैप ऑफ पीस, यानी शांति की गोद। इस फोटो में उसकी मां को अपनी दादी की गोद में लेटे हुए दिखाया गया है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे पीएम फसल बीमा योजना के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो वो किया गया है रितेश चौहान को। इसमें ए वाला जो है ये राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 15 अक्टूबर 2021 को पीएम नरेंद्र मोदी ने कितनी नई रक्षा कंपनियों को राष्ट्र को समर्पित किया? तो वो कंपनियां थी सात। इसमें सी वाला ये राइट आंसर है। 15 अक्टूबर 2021 को पीएम नरेंद्र मोदी ने सात नई रक्षा कंपनियों को राष्ट्र को समर्पित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में दक्षिण दिल्ली नगर निगम में माई पार्किंग्स ऐप को किसने लॉन्च किया है? तो इसे लॉन्च किया है अनुराग सिंह ठाकुर ने। सी वाला इसमें राइट आंसर है। देखिए, दिल्ली की जनता को पार्किंग की समस्या से राहत देने के लिए SDMC South Delhi Municipality Corporation ने स्मार्ट पार्किंग ऐप की शुरुआत की है और इस ऐप का उद्घाटन केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने किया। इस ऐप के जरिए जनता को पार्किंग की सटीक और सही जानकारी मिल सकेगी। अगला पॉइंट देखिए, यह ऐप बताएगा कि कहाँ कितनी गाड़ियों की पार्किंग की जगह खाली है और इस ऐप के माध्यम से पार्किंग क्षेत्र में कैशलेस सुविधा को भी बढ़ावा मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bharat petroleum corporation limited BPCL ने अपने ग्राहकों के लिए स्वचालित ईंधन भरने वाली कौन सी तकनीक लॉन्च की है? तो वो वाली तकनीक है यूफिल। ए वाला इसमें ये राइट आंसर है। Important point, Bharat petroleum corporation limited BPCL ने अपने ग्राहकों को आउटलेट पर बेहतरीन एक्सपीरियंस प्रदान करने के लिए एक ऑटोमेटिक ईंधन भरने वाली तकनीक यूफिल लॉन्च की है। इस प्रौद्योगिकी के माध्यम से शून्य अंतिम रीडिंग और इस तरह के ऑफलाइन मैनुअल हस्तक्षेप को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 15 से 29 अक्टूबर तक भारत और अमेरिका के बीच युद्ध अभ्यास 2021 कहां पर आयोजित किया जाएगा? तो फ्रेंड्स, ये वाला अभ्यास जो है ये आयोजित किया जाएगा अलास्का अमेरिका में। ए वाला इसमें राइट आंसर है। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं इसके। यह भारत और अमेरिका के बीच सतारवां संयुक्त सैन्य अभ्यास है। कौन सा है ये? सतारवां। इसका आयोजन अमेरिका के अलास्का स्थित संयुक्त बेस एल्मेडॉर्फ रिचर्डसन में होगा और इसमें भारतीय सेना की एक इन्फेंट्री बटालियन के 350 जवान जो हैं वो भाग ले रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिवर्ष ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे किस दिन मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे मनाया जाता है 15 अक्टूबर को। इसमें ए वाला ये राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इस क्वेश्चन के। विश्व हस्त प्रक्षालन दिवस प्रतिवर्ष 15 अक्टूबर को मनाया जाता है। इस दिन लोगों में हाथ धोने के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए अभियान चलाया जाता है। इस बार 2021 में इसकी थीम है हमारा भविष्य हाथ में है, आइए एक साथ आगे बढ़ें। Our future is at hand, let's move forward together.
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसे ग्लोबल बिजनेस सस्टेनेबिलिटी लीडरशिप के लिए सी के प्रहलाद पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया? तो ये वाला सी के प्रहलाद पुरस्कार जो 2021 प्रदान किया गया है सत्य नडेला को, ए वाला इसमें राइट आंसर है। इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। भारतीय अमेरिकी माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्य नडेला। फ्रेंड्स, सत्य नडेला जो हैं वो भारतीय अमेरिकी माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं और उन्होंने माइक्रोसॉफ्ट के तीन अन्य शीर्ष नेताओं के साथ 2021 के लिए ग्लोबल बिजनेस सस्टेनेबिलिटी लीडरशिप के लिए प्रतिष्ठित सी के प्रहलाद पुरस्कार अवार्ड जो है ये जीता है। और फ्रेंड्स, ये सी के प्रहलाद जो है ये इसकी शुरुआत कब की गई थी? तो भारतीय अमेरिकी प्रहलाद को सम्मानित करने के लिए कॉरपोरेट इको फोरम सीईएफ के आग्रह पर 2010 में इस पुरस्कार की शुरुआत की गई थी। प्रहलाद इस फोरम सीईएफ के संस्थापक सलाहकार बोर्ड के सदस्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय बैंक संघ आईबीए इंडियन बैंक्स एसोसिएशन का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो फ्रेंड्स, भारतीय बैंक संघ आईबीए इंडियन बैंक्स एसोसिएशन का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है ए के गोयल को। बी वाला इसमें राइट आंसर है। इस क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, भारतीय बैंक संघ के अध्यक्ष ए के गोयल हैं। यूको बैंक के प्रबंधक निदेशक ए के गोयल को 14 अक्टूबर 2021 को भारतीय बैंक संघ आईबीए का नया अध्यक्ष चुना गया है। इंडियन एसोसिएशन बैंक आईबीए की स्थापना जो हुई थी वो हुई थी 26 सितंबर 1946 को। आईबीए मूल रूप से भारतीय बैंकों और वित्तीय संस्थानों का एक संघ है और इसका मुख्यालय मुंबई में है। अगला क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने स्कूलों में आरोग्य वाटिका स्थापित करने की घोषणा की? तो फ्रेंड्स, स्कूलों में आरोग्य वाटिका स्थापित करने की घोषणा की है उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने। ए वाला इसमें राइट आंसर है। इसके देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, उत्तर प्रदेश सरकार ने सभी माध्यमिक विद्यालयों को स्कूल परिसर में आरोग्य वाटिका स्थापित करने का निर्देश दिया है। इसमें औषधि पौधों को उगाने के लिए वाटिका या उद्यान का उपयोग किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया की पहली मलेरिया वैक्सीन कौन सी है जिसको डब्ल्यू एच ओ ने मंजूरी दी है? तो पहली मलेरिया वैक्सीन जिसे डब्ल्यू एच ओ ने मंजूरी दी है वो है R T S comma S slash A S zero one. A वाला इसमें राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, 14 से 17 अक्टूबर तक किन दो देशों के बीच संयुक्त सागर 2021 नौसैनिक अभ्यास आयोजित किया गया? तो फ्रेंड्स, 14 से 17 अक्टूबर तक जिन दो देशों के बीच संयुक्त सागर 2021 नौसैनिक अभ्यास आयोजित किया वो दो देश थे चीन और रूस। ए वाला इसमें राइट आंसर है। इस क्वेश्चन के देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, रूस और चीन का संयुक्त नौसैनिक अभ्यास संयुक्त सागर 2021 ज्वाइंट सी 2021 था और 14 अक्टूबर 2021 को जापान के सागर में रूस के Peter the Great Gulf, Russian Peter the Great Gulf में यह अभ्यास जो था शुरू हुआ।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने मेरा घर मेरे नाम ये वाली योजना शुरू की? तो ये ये की है पंजाब राज्य सरकार ने, बी वाला इसमें राइट आंसर है। देखिए, पंजाब के नए मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने गांवों और शहरों की लाल लकीर के भीतर बने घरों में रहने वाले लोगों को मालिकाना हक देने के लिए रविवार को मेरा घर मेरे नाम ये वाली योजना की शुरुआत की। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी फिल्म अंतरिक्ष में शूट होने वाली दुनिया की पहली फिल्म बन गई? तो वो वाली फिल्म है द चैलेंज, बी वाला इसमें राइट आंसर है। और फ्रेंड्स, इस फिल्म को रशिया के द्वारा शूट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में नॉर्वे के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसने कार्यभार ग्रहण किया है? तो नॉर्वे के नए प्रधानमंत्री बने हैं जोनास गहर स्टोर, ए वाला इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने अंडमान के माउंट हैरियट का नाम बदलकर क्या करने की घोषणा की है? तो फ्रेंड्स, केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने अंडमान के माउंट हैरियट का नाम बदलकर उसका नाम माउंट मणिपुर रखने की घोषणा की है। ए वाला इसमें राइट आंसर है। चलिए अब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं इस क्वेश्चन से। देखिए, केंद्र शासित प्रदेश अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, इसकी राजधानी जो है वो पोर्ट ब्लेयर में है और इसका कुल क्षेत्रफल जो है आठ हज़ार दो सौ उनचास वर्ग किलोमीटर है। लोकसभा सीट, इसमें लोकसभा की एक सीट है और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की राज्यसभा में कोई भी सीट नहीं है। आगे देखिए, अंडमान से निकोबार द्वीप समूह को अलग करने वाला चैनल जो है उसका नाम है टेन डिग्री चैनल। यहाँ सात प्रकार की जनजातियाँ पाई जाती हैं, जारबा, ओंगे, ग्रेट अंडमानीज, स्टेनलीज, सोमपेस और बो। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बैरन द्वीप पर उतरने की अनुमति नहीं है क्योंकि भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी इसी द्वीप पर स्थित है। जो भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है वो बैरन द्वीप अंडमान में स्थित है। अगला पॉइंट देखिए, अंडमान निकोबार द्वीप समूह को काला पानी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, यहाँ की सबसे ऊंची पर्वत चोटी सैंडल पीक है जो कि उत्तरी अंडमान में अवस्थित है। नेक्स्ट पॉइंट, ग्रेट निकोबार द्वीप समूह पर कुछ नदियाँ जैसे अलेक्जेंड्रो, अमृत कौर, डॉगमर और गैलाथा स्थित हैं। ये वाली नदियाँ जो हैं ये ग्रेट निकोबार द्वीप समूह में स्थित हैं। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ अभी हमने करंट अफेयर 2021 gk के मोस्ट इंपॉर्टेंट 20 क्वेश्चन जो थे वो डिस्कस कर लिए। आई होप कि आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार के और वीडियो के साथ जल्दी ही मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।